धार के मांडू में अब संत शिरोमणी रविदास कुंट का विकास परेटकस्थल के रूप में किया जाएगा जिसको लिएकर परेटन संसक्रती वं धर्मस्व मंत्री उशाठाकों ने विकास कार्यों का भूमी पूज़न किया इस अफसर पर आरहसस के मालबा प्रांथ के प्रचारग बलीराम पटेल भी मौजूद है इसके साथ ही रविदास समाज के अनेक लोगों ने कारिक्रफ में शिरकरत की देखे खास रिपोर्ट दरसल मांडू में संते शिरोमणी रविदास के चमतकारों को जनता के बीच पेश करता एक कुंड है जिसका धार्मिक लाप आम जनता लेती आई है काफी सालों से इस स्थान के सुध नहीं ली गई थी वहीं अब इस स्थान के सुध लेने का काम किया है मंतरी उशा ठाकुने जिन्हों ने इस स्थान पर 74 लाख रुपई की लागत से होने वाले विकास कार्यों का भूमी पूजिन किया और जल्द विकास कार्यों को पूर्ण करने का वादा किया साधना की जब वो इस शेत्र में आये तो दुर्विक्ष से ग्रस्त था यह शेत्र राजा और रानी ने प्रार्धना की उनसे कि पानी के अभाव में हम सब के प्राण निकल जाएंगे तो संत शिरोमनी रविदास जी ने यहां गंगा मया को अपनी साधना से प्रकट किया था और यह अदभुत कुंड और भगवान शीव का जो मंदिर हम यह देख रहे हैं यह तपस्थली है संत रविदास जी माराज की और उनकी उपस्तिती और प्रभू का प्रतिक्ष आश जारक वली राप पटेल भी मौजूद थे जिन्होंने बताया कि कैसे समाज में ओच नीच का भेड़भाव पैदा हुआ प्रिदास जी महराज के चरणों में सादर प्रणाम, सारे भारत के समाज जीवन में पिछड़े दवे कुछले ऐसे बंधों को उपर लाने का काम करने वाले ऐसे महान अभी जैसा बताया कि ज्ञान का बंडार जिनके अंदर था एसे पुझ बाबा सावां बेट कर इनके चरणों में भी सादर प्रणाम मंच पर उपस्थित संत ग्ले उनको भी सत सत नमन करता हूँ साथ ही आज के इस कारक्रम के मुख्य अथिती के रूप में हमारे मत्यप्रदेश सासन की मंतरी मुसा दिदी अपने इस कारक्रम में आज के इस्थानी समाजन जो अपने हाग के इंदोर के अध्यक्ष है राश्टी स्थाथ पर समाज को मार्ग दर्शन करने वाले संगटित करने वाले सूरज जी भाई साब अपने इस्थानी भारती जनता पार्टी के अध्यक्ष द्वाए और आज के इस अभिनो आयोजन में उपस्थित सुधी समाजन यो मात्र सक्ति संत्र रहुदाज जी के बारे में महराज जी ने काफी कुछ बताया है लेकिन उनके जीवन की सभी प्रकार की वाणियों को हम जब देखने जाएंगे तो प्रत्ते एक वाणी में अने एक प्रकार के मार्ग दिखाई देंगे और हर मार्ग एक समंदर की तरह है इसे उन्होंने कहा कि उनकी एक एक वाणी एक एक वाक्य बहुत बड़े गूड आर्थ लेकर रहें एसे ही उनकी ब्याक्षाई भी समुदर की तरह है अब जम उनके जीवन को परिद्रस्य को देखेंगे तो जो आज कई प्रकार के भेट खड़े करने का काम समाज में चलाए जाता है हमको ध्यान में आएगा कि उस पंद्रवी सताग्डी में भी कहीं भी ये समगर हिंदू समाज में इस प्रकार के छोटे बड़े का भेट नहीं था लेकिन कालांतर में हमारे उपर खुकते चले गए और समाज बढ़ता चला है संत रविदाजी के जीवन में भी यही सब कुछ हुआ है कता कति जिसको आज कहते हैं छोटी जाती में रहने के बाद भी गुरू गुरू जिनको बनाया वो रामान अंस्वानी वो कौन थे वही एक महा मना थे एक महान विद्वान उस समय के महान गुरू आज बड़ा ही शेत्र के लिए गुरू का विशेरह एक संत रविदाजी की पवित्र भूमी रविदास कुंड जहां से अमरत जल आसपास के लोगों को पीने को मिलता है एसे यतिहासिक इस्थान के विकास कारे को लेकर पर्यटन विभाग ने बहुत्तर लाग रुपे से उस कारे को विकास करने के जिए मंजूरी जी है और उसी कारे का भूमी पूजन था इस भूमी पूजन के कारे में परेटन मंत्री संग के प्रांत परचारट सामाजिक समरस्ता के कारिकरता विभाग परचारट सूरज के रो संत रविदास विश्व महापीट के सूरज के रो युवा मोर्चे के राष्टिय महामंत्री साथ में किशन देव महाराज व्रंदावन धाम रविदास पीठ उज्जेन के पीठादीश्वर मघर से पदारे संथ वो भी आज उपस्थित रेते सभी लोगों ने मंचे की सुभा बढ़ाई इंदोर नगर अहरवार ग्यारापंच केंद्रिय कमीटी के द्वारा इस आये जन में भाग लिया गया 20 इस्थानों से यहां पर लगबग 500 की संख्या में समाज जन और अन्य समाज के लोग भी इसमें उपस्थित रहें यहां जो इस्थान है बड़ा केंद्री है समरस्था के इस कारिकम में बड़ा ही अच्छा सुंधर दर्श्व था पुरे छेतर के सभीस प्रकार के समन इस कारिक में उपस्थिते 12 समाज जन एक माला में पीनोय दिखे और बहुती विवस्थित रूप से इस चेत्र का विकास करना है इस उद्धेश यह कारेकम आयुजित क्या गया था रोग स्वाभीवान का केंद्र बने संपूर्ण इंदो समाज का संतर अविदास किसी एक समाज के नहीं होते वे संपूर्ण देश के महापुरूस थे संपूर्ण देश के संतर शिरोमनी थे उनके बतायों मार्प देश्ण पर चलने की आज आउशिकता है इसी उद्धेश के साथ में यह कारेकम आयुजित क्या गया था आपका चंदर शेकर पुश्वा घुमी पुजन कारेकर में जला पंचायत अध्यक् शुराजी व्यादव, जैराम गावर, स्डेम, रोश्नी पाटिदार, नायाप तहसिलदार, सुरेश्ट नागर, रविदासिया समाज के सूरज कैरो, रमन कैरो समित संतगंड और गंडबानी नागरिक विशिश रूप से मौजूद थे Bureau Report, MP News, Mandu